दोस्तों, आज मैं आप सभी को इसी टाब का image editing करके बताने बाला हूं दोस्तों आप लोगको सबसे पहले कुछ इस तरीका से आप लोग slide कर लीजेगा कुछ इसी तरीका से आप लोग अपना clip को add कर लीजेगा, उसके बाद आपको बापस से photo room को ओपन करना है photo room में ओपन करने के बाद आप लोग को इसका एक screen shot ले लीजेगा स्क्रीन सोट को आपको सबसे पहले डिटच वाला उप्शन पर करके आप लोग कुछ इस तरीका से इस पर इरेज बरस को चला दीजेगा आप लोग देख सकते हैं जैसा कि हम यहां पर इरेज करने हैं जब बढ़िया तरीका से रेज हो जाएगा तो आप लोग को अपना इमेज को सेप कर लिजेगा उसके बाद आपको ट्रांसपेरेट वाला उप्शन पर किलिक करके आपको फिर से ओरिजिनल इमेज को सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद आपका भी इसका पी एंजी कुछ इस ट कर लेना है आप लोग को बापस से आप लोग को जो वाला इरेज किये थे आपको वे वाला पिक को एड़ कर लेना है कर लेना है आप लोग देख सकते हैं जैसा कि इसका लेंथ आप लोग एक या दो के बीच में रख लीजेगा उसके बाद आपको नीचे में एक उप्शन उस पे किलिक करके आपका PNG जो cut किये थे आपको ओ बाला PNG को add कर लेना है आप लोग देख सकते हैं जैसा कि हमने PNG को add कर लिए हैं कुछ भी आप लोग इसी टाइप से अपना PNG को अपना first बाला layer के सामने तक के आप लोग बराबर से कर लिजेगा उसके बाद आपका इसका duplicate chart layer बना लिजिएगा जब आप लोग बढ़ें तरीका से chart layer बना लिजिएगा उसके बाद आपको first layer पे आकर आपको इस type से आप लोग को first बाला PNG को crop कर लिजेगा आप लोग देख सकते हैं जैसा कि हम crop कर रहे हैं आप लोग को बढ़ें तरीका से crop कर लिएना है उसके बाद आपको नीचे adjust कर लिएना है आप लोग को इस वीडियो में बढ़िया तरीका से और राम राम से एजेस्ट करना है आप लोग को फर्स्ट बाला पी एंजी को अइड करने के बाद आपको सकेंड लेयर पे आना है सकेंड बाला भी लेयर को आपको कट करना है आप लोग को बढ़िया तरीका से चारू लेयर पर कट लगा देना आप स्काप लेयर तरीका सय तरीका से तरीका से चार्श है कर दो कर दो कर दो कर दो कौब कि लजाख सबसार्थ कर दो कुए असके बाद सरह सकेंड लेयर पर आना है सकेंड लेयर पर आने के बाद आपको first keyframe and second keyframe लगा के कुछ आपको अपना PNG को आपको नीचे की और adjust करना है उसके बाद आपको layer वाला option पे आना है उसके बाद second वाला layer पे click कर देना उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कुछ इस type से अब का image बने है उसके बाद आपको फिर से third वाला layer पे आकर keyframe डाल के आपको video को थोड़ा सुक नीचे करना है आप लोग देख सकते हैं उसके बाद आपको फिर से keyframe डाल देना कुछ इसी type से आप लोग keyframe लगा दीजिएगा कुछ इसी type से आप लोग बढ़िया तरीका से keyframe लगाने के बाद आप लोग देख सकते हैं जैसा कि हमारा वीडियो बनकर ready हो गया कुछ इसी type से आप लोग भी अपना वीडियो बना सकते हैं और हाँ दोस्तों अगर आप लोग हमारे टेलिगराम गुरूब में नहीं जवान होएं तो टेलिगराम गुरूब में जवान हो जाएगा जिसका लिंक हम लोग डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और आप लोग इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को लाइक, कॉमेंट, सेर और सब्सक्राइब कर दिजीए